अगर पंचाय सुनाव रद नहीं होता है, हम समझेंगे कि पंचाय का विधान सभा का लोक सभा का किसी भी सेक्टर में पर्तित्व करने वाले लोग नोकर साह के दुलाओं आदिवासी हैं मुखमंत्री, और साटिपिकेट के अनुसार से आदिवासी हैं, मैं इनको यह नहीं कर सकता है, इसको चलाने के लिए आज कोई दूसरे दीकू लोग बैठा हुआ है, क्यों नाम मांतर का यहाँ पर मुखमंत्री है देखिए सुप्रीम कोट का फैसला आप देख लिए न भाई, सुप्रीम कोट क्या बोलता है, कि आप पहले आपको अप्लिकेशन देना चाहिए था, यह पहले दाज करना चाहिए था, जीस व्यक्ति को अगर हमारे पक्ष में फैसला देना नहीं है, कारान तो बताएगा ही हमने तो यही बोला सुप्रीम कोट को, कि आप सविधान के अधार पे डिसी जन दिजे तो इन लोगों का यह भी कहना था, कि मुख्यावाट पार्चत, मुख्यामंत्री कुछ हो ही ना, राज ये को हम चला लेंगे, इनका ऐसा कहना था, आईए इनसे बात भी करते हैं, जानते भी है कि और क्या कुछ कहना चाहते हैं हमारे चानल के माधर से किस चीज को लेकर के आज आप लोग यहां पर धन्ना पर बाठे हैं हम लोग पिछले लगबग 15 दिनों से ओबार हो जारा बैठा हुए हैं और हम लोग पांचवी अनुसूची छेतर में त्री अस्त्रिय पंचाय चुनाओ के विरोध में बैठे हुए हैं क्योंकि समयधानिक नहीं है हम लोग पांचवी अनुसूची छेतर में सासन और सोसासन समिधान के अधार पर खुद से संचालन करने के लिए दर्ज है इस इसको पुना धारातल में सोतंतर रूप से हम लोगों को चलाने के लिए सरकार छोड़ दे हम लोग यहां पर स्वयम सासन और सासन चलाएंगे इस चीज को हम लोग हां यह नहीं बात नहीं है यह बहुत पुराणी बात है कि हमारे पुर्वज लोग भारत की समिधान बनने से पहले खुद से सासन व्योस्था चलाया करते थे और उसी को देखकर के भार्तिय समिधान में भी हम पांचिवी और सुची शेत्र बनाया हुआ है जिसमें हम लोगों को सुरक्षित रूप से स्वतंत्र रूप से सासन चलाने का अधिकार दिया हुआ है जिसिस को हम लोग इस धर्ना के माध्यम से यहां का राजपाल महामहिम को हम लोगों मेसेज देना चाहर हैं कि हम लोगों को फून रूपेन सोतंत्र कर दिया जाए कि सरकार नहीं चला पा रही है ये तो कन्फर्म है कि ये तो सभी जान रहे है कि सरकार आज के डेटमें किस इस्थिती से गुजरी हुई है बत से बत्तर होते जा रहा है और इस पर ज्यादा नहीं कहते हुआ हम ये बोलेंगे कि हम लोग को अपना जीवन जीने का स्वतंतर यह मेसिज देना चाहिए, देखे, आदिवासी हैं, मुखमंत्री, और साटिफिकेट के अनुसार से आदिवासी हैं, मैं इनको यह नहीं कर सकता, आपको मैं इसका एक उधारन एक्जामपल दे रहा हूं, कि गाड़ी केवल सब पार्ट्स बन करके गाड़ी बनती है, कि केवल दूसरे दीकु लोग बैठा हुआ है, कि वल नाम मांत्र का आपर मुकमंत्री है, दीकु सब्द अगर आप किसको बोलना चाहते हैं, बोलते हैं, तो यह दीकु जो यहां की सासन व्योस्था को भंग करके, यहां की सांती को भंग करके, गलत धं से समिन्धान का उलंगन करत हुए गलत तरीका से यहां की जनताओं को यहां की धन संप्तियों को लूट करके कि कल्ह का खाड़ा बनाना चाहता है उसे दिखुपाइब हमारे साथ और भी लोग मौझूद हैं अई इंसे बी बात करते हैं कि वह इतने दिन से धरना पर बाते हैं और सरकार इंकी मांगों को पूरा नहीं कर रही हैं चुकि सरकार नाम का कोई चीज नहीं है राज्मेना केंद्र और सबसे बड़ी बात है कि जो राजपाल हैं आपके पांचीव निसूची भारते सविधान में लिफीवद है, धारा 244 वन जो है आप उसको पढ़ो उसमें जो हमारे लिए जो अधिकार है उसी की तहत आप करो इस पांचियों निसुची के नुसार राजपाल हमारा गार्जन है गार्जन अपने परिवार में चोर को भुसाए, चोर को रखे ये गार्जन को पेडिमेंट करता है और हमारे यहां जो लूट का तंत्र कई वर्सों से हो रहा है उस वक्त हम लोग सविधान नहीं जानते थे आज इतना बिरोजगारी, भष्टचार, इतनी समस्या जो पनपा है तो हम सविधान नहीं जानते थे उसके पीछे कारण है अज सविधान जान गए, इसलिए हम लोग पंचाई चुनाओं को ब्रूत कर रहे हैं चुकि पंचाई चुनाओं हमारे यहां अवैद है हमारे यहां आदिवासी, सासन, स्वसासन, यंत्रम का प्रमपरा है इस एरिया में जितने भिजात के लोग हैं पाच्वन सुची के अनुसार, सभी के सभी आदिवासी बस समझ रहे हैं, तो क्या है अभी की स्थिती आप देख लिजीए कोई संतूष्ठ है क्या, मिडिया संतूष्ठ है क्या अधिकारी संतूष्ठ है क्या कोई भी करमचारी संतूष्ठ है, किसान संतूष्ठ है इतनी मांगाई पढ़ चली है नियंतरन किसी के हाथ में नहीं तो हम लोग ये चीज़ समझ रहे हैं कि जारखन को पुरे देश को आज सांसद विधायक नहीं चला रहे हैं यहां तक कि मोदी भी आप बैठे हैं परधान मंत्री के रूप में अच्छा बोल लेते हैं जरूर हम मुर्खों को अच्छा गाइड कर लेते हैं जरूर लेकिन नोकर साहों के पोकеट में वो भी चलते फ्रते हैं तो नोकर साह चला रहे हैं अगर पंचाई चुनाव रद नहीं होता है हम समझेंगे कि पंचाइड का विधान सभा का लोग सभा का किसी भी सेक्टर में पर्तिदित्व करने वाले लोग नोकर साह के गुलाम है और ये सच्चाई सविधान का खुलम खुलावू लंगन करना सबसे बड़ा देश दिरोगी तो लोग समझेंगे और आएंगे सामने हमारा समस्या के समधान होगा आज नहीं होगा कल नहीं होगा नरसो नहीं होगा बरसो होगा लेकिन जरूर होगा और ये लड़ाई लड़के हम लोग इस जगह को जरूर प्राफ्ट करें देखिए सुप्रीम कोट का फैसलाब देख लिया न भाई सुप्रीम कोट क्या बोलता है कि आप पहले आपको अपलिकेशन देना चाहिए था कि आप सविधान के आधार पे decision दिजे, आप किसी के पक्च पात मत करिए, नियाला एक उपर भरोसा है हम लोग का, बेसक भरोसा है, लेकिन सभी कूर्सी में बैठे लोग सविधान का पालन ही करते हैं ये जवरी में, इसलिए नोकर साहों के बीच में भी इस बार हमको मुख म मंतरी बनाओ, इस बार हमको परधान मंतरी बनाओ, और 55 साल में हम लोग सोचते हैं इसको बनाएंगे तो ये करेगा, हो करेगा, सारा कहना सब ब्यार्थ है, किसी को बनाओ, कुछ नहीं होना है, सविधान ही आपको बना सकता है, सविधान ही आपको आजादित दिला सकता है सविधानी जार्खन को स्वर्ख बना सकता इसलिए पांचीवन सुची का मोल रूप से बोले न ग्राम सभा है एक नारा पता होगा आपको लोग सभाना विधान सभा सबसे उचा ग्राम सभा इनारा कौन दिया यही हमारे पूर्वज जत्राकाना भगत और जितने भी सोतंतर सनानी था उनका नारा था इन्होंने जार्खन को स्वर्ख बनाने का सपना देखा था जार्खन को विकास करने का सपना ने देखा था विकास करने का हर्थ यहां लोग जो करते हैं यह लोग रोड बनाओ, पुलिया बनाओ, पेड़ कटो अज हम लोग उसी मुहिम में है सत्याग्रह पे बैठे हैं और यह अनिचित काल के लिए होगा और हम लोग जब तक हमारी मांग पूरी ने होती है अति कर्मन ने हटता है अमारे रिया से तब तक बैठे हमेंगे हमको रोजगार के नाम पे मज़दूर बनाये जाता है इसी जा बाद भारत को जारखन को नोकरसा है नहीं चला रहे हैं है नमलाल टाना भगर तो जैसा कि आपने सुना कि इन लोगों का क्या कुछ कहना था क्या यह कहना चाहते थे अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें